हमारे YouTube channel study tips पर। आशा करता हूं आप अपने पर, अपने और अपने परिवार का ख्याल बखूबी रख रहे होंगे। दोस्तों, आज है 26 मई 2021 और आज के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs हैं वो सारे के सारे current affairs हम लोग आपके साथ चर्चा करने वाले हैं दोस्तों। तो चलिए हम अपने क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है कि विश्व थायराइड दिवस किस दिन मनाया गया? विश्व थायराइड दिवस 25 मई को मनाया जाता है दोस्तों, 25 मई को। और इसी दिन एक और इंपॉर्टेंट दिवस मनाया जाता है जिसका नाम है international missing child day. International missing child day यानी कि अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस, जो कि 25 मई को ही मनाया जाता है। और जो अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस है इसके प्रतीक के रूप में हम मानते हैं फॉरगेट मी नॉट फ्लावर। ठीक है दोस्तों, आपको दो डेट याद रखना है, 25 मई के विश्व थायराइड दिवस और, और इंटरनेशनल मिसिंग चिल्ड्रेंस डे। बात आती है इंपॉर्टेंट डेज की, तो हम लोग अपने वीडियोज में जो भी मंथ होते हैं उसके सारे डेट याद करते हैं दोस्तों अपने वीडियोज में। तो देखिए मई के जो इंपॉर्टेंट डेज है उसको एक बार देख लेते हैं। 1 मई को मनाया गया था इंटरनेशनल लेबर डे यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस। 2 मई को मनाया गया था वर्ल्ड लाफ्टर डे यानी कि अंतर, विश्व हास्य दिवस। 3 मई को मनाया गया था प्रेस फ्रीडम डे। ठीक है दोस्तों, 4 मई को मनाया गया कोल माइनर्स डे और 7 मई को मनाया गया है वर्ल्ड एथलेटिक्स डे और उसी दिन मनाया गया था रविंद्रनाथ टैगोर जयंती। ठीक है दोस्तों, 8 मई को मनाया गया था वर्ल्ड रेड क्रॉस डे और वर्ल्ड थैलेसेमिया डे। 11 मई को मनाया गया था नेशनल टेक्नोलॉजी डे। 12 मई को इंटरनेशनल नर्स डे। 15 मई को इंटरनेशनल डे ऑफ फैमिलीज यानी कि अंतर्राष्ट्रीय दिवस परिवारों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस। 17 मई को मनाया गया था वर्ल्ड टेलीकम्युनिकेशन डे और world hypertension day, hypertension day. 18 मई को मनाया गया था world, world AIDS vaccine day और इंटरनेशनल म्यूजियम डे। 21 मई को मनाया गया था and national anti terrorism day और नेशनल इंडेंजर्ड स्पीसीज डे। बात करते हैं नेशनल इंडेंजर्ड स्पीसीज डे की, तो जनरली इसको मनाया जाता है मई के थर्ड वीक में, मई के थर्ड फ्राइडे में, लेकिन इस बार ये 21 मई को पड़ा था, इसीलिए 21 मई को ये मनाया गया। 22 मई को आता है international day for biological diversity. ये सारे के सारे डेज बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछे जाते हैं। आपको क्या करना है, मैं डेली इसको रिवाइज करवाता हूं, एक बार केवल इसको देख लेना है पीडीएफ में, याद हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, पंजाब सिंह जिनका हाल ही में निधन हो गया वो किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो पंजाब सिंह डिफेंस क्षेत्र से संबंधित थे। इनका नाम था कर्नल पंजाब सिंह। 1971 में जो पंज-, पाकिस्तान और भारत के बीच जो युद्ध हुआ था उनमें ये निर्णायक भूमिका अदा किए थे पंजाब सिंह साहब, और इनका डेथ हाल ही में हो गया है कोविड नाइन्टीन के कारण। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ग्लोबल पैंडेमिक राडार यानी कि वैश्विक महामारी राडार किस देश के द्वारा लॉन्च किया गया है? इसका सही उत्तर है UK, United Kingdom. United Kingdom के प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन और W H O, W H O के साथ मिलकर ग्लोबल पैंडेमिक राडार को लॉन्च किया है दोस्तों।
तो इसका जो अनाउंसमेंट बोरिस जॉनसन साहब ने ग्लोबल हेल्थ समिट में किया था, जिसको होस्ट किया था इटली ने, और वो यूरोपियन यूनियन का एक ग्लोबल हेल्थ समिट होता है, उसमें 21 मई को इन, इन्होंने इसके बारे में जानकारी दी थी दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार के द्वारा मिशन ऑक्सीजन सेल्फ रिलायंस योजना की शुरुआत की गई है? तो ये है महाराष्ट्र राज्य सरकार के द्वारा मिशन ऑक्सीजन सेल्फ रिलायंस की शुरुआत की गई है। जहां पर है मैप में महाराष्ट्र, आप देख सकते हैं महाराष्ट्र के जो गवर्नर हैं उनका नाम है भगत सिंह कोश्यारी साहब, और जो यहाँ के सीएम हैं उद्धव ठाकरे। बात करते हैं उत्तर प्रदेश की, योगी आदित्यनाथ हैं यहाँ के सीएम, और यहाँ की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। बात करते हैं बिहार की, नीतीश कुमार यहाँ के सीएम हैं और यहाँ की जो गवर्नर हैं फागू चौहान हैं। बात करते हैं हरियाणा की, तो मनोहर लाल खट्टर यहाँ के सीएम हैं और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो हैं दोस्तों सत्यदेव नारायण आर्य। अगला क्वेश्चन है, वात्सल्य स्कीम, वात्सल्य योजना किस सरकार के द्वारा शुरू किए जाने की घोषणा की गई है? तो दोस्तों इसका सही जवाब है उत्तराखंड। ये देखिए आप मैप में उत्तराखंड, यहाँ पर है उत्तराखंड, और उत्तराखंड के बारे में अगर बात करें तो यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं त्रिवे तीरथ सिंह रावत, तीरथ सिंह रावत, और यहाँ की जो गवर्नर हैं बेबी रानी मौर्य, बेबी रानी मौर्य। और जो वात्सल्य स्कीम है दोस्तों, इसकी इसकी घोषणा, वात्सल्य स्कीम किस लिए इसकी घोषणा की गई है? तो जो कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण जो बच्चे अनाथ हो गए हैं उनके भरण पोषण, उनके शिक्षा, उनके, उनके पढ़ाई लिखाई पर जो खर्च आएगा 21 साल का उम्र तक, वो राज्य सरकार उसका वहन करेगा उनके खर्च को। और उसके प्रॉपर्टी के लिए भी एक कानून बनाया जाएगा कि जब तक वो वयस्क नहीं हो जाते हैं तब तक उसके प्रॉपर्टी को कोई बेच नहीं सकता है। और ये वात्सल्य योजना के तहत हर बच्चों, हर अनाथ हुए बच्चों को तीन हजार रुपये पर मंथ दिया जाएगा दोस्तों। तो ये बहुत ही अच्छी स्कीम की घोषणा की गई है। अगला क्वेश्चन है, भारत जैव विविधता पुरस्कार यानी कि Indian Indian bio, biodiversity award 2021 से किसे सम्मानित किया गया है दोस्तों? तो वो है साजी एन एम, साजी एन एम ये है केरल के, ठीक है दोस्तों, केरल के हैं साजी एन एम, ठीक है। तो यहाँ पर याद रखना है ये एक किसान है केरल के और इनको केरल का ट्यूबर मैन भी कहा जाता है। ये देखिए यहाँ पर ये क्या कर रहे हैं, फार्मिंग कर रहे हैं, इनको ट्यूबर मैन भी कहा जाता है, ठीक है। और ये बहुत ही मतलब इसको, इनको बहुत ही प्राइज मिल चुका है इस तरह से। इनको एक बार जीनोम सेवियर अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था दोस्तों 2015 में, और अभी इनको भारत जैव विविधता पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है दोस्तों। बात करते हैं केरल की, तो केरल के जो सीएम हैं वो हैं पिनराई विजयन। केरल के जो सीएम हैं वो है पिनराई विजयन, ठीक है। और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो है आरिफ मोहम्मद खान, आरिफ मोहम्मद खान। तो आपको ये फैक्ट भी याद रखना है और बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हम आपके साथ discuss करते हैं। यहाँ पर देखिए ऑप्शन में है नरिंदर ध्रुव बत्रा। तो दोस्तों ये जो नरिंदर ध्रुव बत्रा हैं, इन ये हॉकी इंडिया के प्रेसिडेंट भी हैं और अभी इन्हें बी डब्ल्यू एफ।
बीडब्ल्यूएफ का भी मेंबर इलेक्ट किया गया था दोस्तों। हेमंत विश्व, सॉरी, बीडब्ल्यूएफ का जो मेंबर्स इलेक्ट किया गया था, मेंबर जो इलेक्ट किया गया था वो हेमंत बिस्व शर्मा को किया गया था। सॉरी, ये जो हेमंत बिस्व शर्मा को बीडब्ल्यूएफ का क्या किया गया है, ये मेंबर इलेक्ट किया गया है। और हेमंत बिस्व शर्मा जो है वो अभी असम के मुख्यमंत्री बने हैं दोस्तों हाल ही में। और बैडमिंटन जो आपका जो बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया है उनके भी ये प्रेसिडेंट हैं हेमंत बिस्व शर्मा साहब। और ये जो नरिंदर ध्रुव बत्रा है दोस्तों, इनको एफआईएच के लिए एफआईएच का सदस्य बनाया गया है, एफआईएच का सदस्य बनाया गया है। मनीषा कपूर किस लिए, किस, किसकी सेक्रेटरी जनरल है, आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। इनको हाल ही में किसका वाइस प्रेसिडेंट भी नियुक्त किया गया है, तो इसको आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। इसको मैंने अपने वीडियोज में बताया हुआ है, ठीक है दोस्तों, ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। ये आज के लिए क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, सीबीआई के नए निदेशक डायरेक्ट या फिर सीबीआई के जो नए डायरेक्टर हैं वो कौन बने हैं? तो दोस्तों वो हैं सुबोध कुमार जायसवाल साहब। सुबोध कुमार जायसवाल जो हैं वो सीबीआई के नए डायरेक्टर बने हैं। ये जो हैं अभी सीआईएसएफ के, सीआईएसएफ के ये थे, क्या बोलते हैं, सीआईएसएफ के भी हेड यही थे, चेयरमैन, चेयरपर्सन जो बोले आप, सीआईएसएफ के अभी थे सुबोध कुमार जायसवाल। तो सुबोध कुमार जायसवाल को बनाया गया है सीबीआई के नए नए निदेशक के रूप में इसे नियुक्त किया गया है। और बात करें ये सुबोध कुमार जायसवाल, तो ये महाराष्ट्र के डीजीपी भी रह चुके हैं और ये उन्नीस सौ पचासी बैच के आईपीएस ऑफिसर थे, ठीक है दोस्तों। बात करते हैं अरविंद कुमार की, तो अरविंद कुमार जो है दोस्तों ये आईबी के हेड हैं। कौन? आईबी यानी कि इंटेलिजेंस ब्यूरो के हेड हैं। बात करते हैं योगेश चंद्र मोदी की, तो ये एनआईए के हेड हैं, एनआईए के। सामंत गोयल जो है ये रॉ के सेक्रेटरी जनरल है दोस्तों, रॉ के secretary general research and analysis and wing, ठीक है। एनआईए के योगेश चंद्र मोदी, आईबी के अरविंद कुमार और सुबोध कुमार जायसवाल को सीबीआई का डायरेक्टर अभी नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है, आरोग्य श्री योजना किस राज्य की योजना है जिसे हाल ही में आयुष्मान भारत पीएम जन आरोग्य योजना के साथ मिला लिया गया? यानी कि आरोग्य श्री योजना और जो आयुष्मान भारत पीएम जन आरोग्य योजना है, इन ये दोनों अब साथ ही काम करेंगे। आप अगर आरोग्य श्री योजना से रजिस्टर्ड है तो आपको आयुष्मान भारत पीएम जन आरोग्य योजना के भी सारे फैसिलिटीज आपको मिलेंगे। तो दोस्तों ये आरोग्य श्री योजना तेलंगाना का योजना है और तेलंगाना की बात करें तो तेलंगाना के जो सीएम हैं वो है के चंद्रशेखर राव, के चंद्रशेखर राव। और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो तमिलिसाई सुंदरन है दोस्तों, तमिलिसाई सुंदरन। आयुष्मान भारत योजना के तहत जो है वो पाँच लाख का क्या किया जाता है, प्रतिवर्ष मुफ्त इलाज बीपीएल परिवारों को दिया जाता है, चाहे वो प्राइवेट हॉस्पिटल में कराए या फिर सरकारी हॉस्पिटल में कराए। और आयुष्मान भारत योजना से अभी तक सरकारी रिकॉर्ड के अनुसार 50 करोड़ लोगों को सीधा फायदा दिया जा, जा चुका है। ठीक है दोस्तों, बात करते हैं आंध्र प्रदेश की। तो आंध्र प्रदेश के जो सीएम है दोस्तों वो हैं Y S Y S Jagan Mohan Reddy, Y S Jagan Mohan Reddy. और इनके जो अगर गवर्नर की बात करें तो विश्वभूषण हरिचंदन साहब। ठीक है, विश्वभूषण हरिचंदन साहब। उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड के दोस्तों सीएम हैं, उत्तराखंड के सीएम हैं एन बीरेन सिंह और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो हैं बेबी रानी मौर्य, बेबी रानी मौर्य। या और केरल के जो सीएम है दोस्तों वो हैं पिनराई विजयन और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो हैं आरिफ मोहम्मद खान। तो याद रखना है आपको ये सारे फैक्ट्स जो मैं आपको क्वेश्चंस में कराता हूँ। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। 18 ग्लिटिच अवार्ड 2021 से किस हॉकी टीम को सम्मानित किया गया है? दोस्तों ये बहुत ही प्रेस्टिजियस अवार्ड है और इसको इंडिया ने अभी इसे इसे जीता है दोस्तों, हॉकी इंडिया ने अभी इसे जीता है। तो hockey India has won the prestigious 18 Giltich award in recognition. और इसको किस लिए दिया गया है? तो जो डेवलपमेंट और ग्रोथ जो है, ठीक है, अपने देश में जो डेवलपमेंट और ग्रोथ है हॉकी के लिए, उसके लिए दिया गया है दोस्तों इसको। और ये कब दिया गया था? तो forty seventh FIH Congress, F I H Congress का जब ये हुआ था दोस्तों, मीटिंग हुआ था या फिर कॉन्फ्रेंस हुआ था, उसमें ये इंडिया को ये 18 ग्लिटिच अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है। हॉकी इंडिया के, हॉकी इंडिया के अगर प्रेसिडेंट की बात करें तो ये नरिंदर ध्रुव बत्रा हैं और अभी इसे फिच का भी मेंबर, एफ I H का भी मेंबर इलेक्ट किया गया है दोस्तों, तो आपको ये भी याद रखना है। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, युवाओं की भागीदारी के लिए यूनिसेफ के द्वारा भारत में कौन सा अभियान लॉन्च किया गया है कोविड नाइन्टीन महामारी को लेकर? यानी कि युवाओं को की भागीदारी कोविड नाइन्टीन को लेकर सुनिश्चित कर सके तो उसके लिए कौन सा कैंपेन, कौन सा अभियान यूनिसेफ के द्वारा लॉन्च किया गया है? तो दोस्तों ये है यंग वॉरियर। यंग वॉरियर, देखिए यहाँ पर हैशटैग यंग वॉरियर, आपको बनना है यंग वॉरियर। और इसमें क्या किया जाएगा? तो आजकल क्या होता है कि आपको मास्क, प्रॉपर मास्क पहनना है, इसके लिए लोगों को जागरूक करना है, आपको वैक्सीनेशन के लिए लोगों को जागरूक करना है। जो व्हाट्सएप पर मैसेजेस वायरल होते हैं जो कि फॉल्स होते हैं, फेक होते हैं, तो उनको डायरेक्ट कहीं और ज़्यादा ट्रांसफ़र नहीं कर देना है बिना उसके जानकारी के कि ये, ये जो वायरल मैसेज है वो सही है या नहीं। मतलब ये कि आपको कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान बहुत सजग रहना है, जागरूक रहना है, लोगों को जागरूक करना है। इसके लिए यंग वॉरियर अभियान की शुरुआत की गई है यूनिसेफ के द्वारा भारत में। ठीक है दोस्तों, बात करते हैं यूनिसेफ का, तो यूनिसेफ का हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में और इसके जो हेड हैं Henrietta H Fore, Henrietta H Fore, और इसके प्रेसिडेंट हैं टोरे हैटर्म, टोरे हैटर्म। और इसका जो फाउंडेशन किया गया था, इसका फॉर्मेशन डे पूछा जाता है दोस्तों एग्जाम में, यूनिसेफ का फॉर्मेशन हुआ था 11 दिसंबर 1946 को। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बनते हैं इस क्वेश्चन से रिलेटेड, आपको इसको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, 2020-21 वित्तीय वर्ष के दौरान भारत में कितने प्रतिशत एफडीआई वृद्धि देखी गई है? एफडीआई यानी foreign direct investment, foreign direct investment in India. तो जो फॉरेन के फॉरेन कंट्रीज के जो इन्वेस्टर्स हैं, जो इंडस्ट्रियल इंडस्ट्री है, जो कंपनीज है, जो इन्वेस्टर हैं, इंडिया में आकर क्या करते हैं, वो इन्वेस्ट करते हैं अपने पैसे को, और फिर उससे क्या होता है, यहाँ पर रोजगार बढ़ता है, यहाँ का जीडीपी बढ़ता है। तो ये बहुत ही अच्छी बात है कि उसमें वृद्धि देखने को मिली है दोस्तों, और ये वृद्धि है 10% की, जो कि रिकॉर्ड वृद्धि अभी तक की सबसे ज़्यादा वृद्धि एफडीआई में देखी गई है 2020-21। इससे पहले 2019-20 में भी रिकॉर्ड वृद्धि देखी गई थी, ठीक है दोस्तों। और उस समय देखा गया था 72.46 बिलियन डॉलर का वृद्धि देखा गया था, मतलब वृद्धि बोले या फिर उतना इन्वेस्टमेंट हुआ था एफडीआई के तौर पर। लेकिन इस बार 81.72 लगभग इतना बिलियन डॉलर, इतना बिलियन डॉलर का जो एफडीआई इन्वेस्टमेंट, फॉरेन इन्वेस्टमेंट है, ये देखने को मिला है, जो कि रिकॉर्ड है 2020-21 फाइनेंशियल ईयर में दोस्तों। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो किस कमेटी ने इंडिया बायोडाइवर्सिटी अवार्ड 2020-21 जीता है दोस्तों? तो हम लोगों ने देखा था कि इंडिया बायोडाइवर्सिटी अवार्ड एक इंसान को मिला था, एक फार्मर को मिला था, जिनका नाम था साजी एनएम, ठीक है दोस्तों। उनको ट्यूबरमैन कहा जाता है, केरल से हैं, तो उनको मिला था पर्सनली। लेकिन अगर बात करें किस कमेटी को, यानी कि जो बायोडाइवर्सिटी मैनेजमेंट कमेटी, तो बायोडाइवर्सिटी मैनेजमेंट कमेटी किसको मिला है दोस्तों? तो शेरगांव। ये कहाँ से है? अरुणाचल प्रदेश की एक बायोडाइवर्सिटी मैनेजमेंट कमेटी है, शेरगांव को इंडिया बायोडाइवर्सिटी अवार्ड 2021 जीता है दोस्तों, जीता है। और ये कौन सा एडिशन था इसका? तो फिफ्थ एडिशन था। किस, कितना एडिशन था दोस्तों? Fifth edition. और शेरगांव बीएमसी को बेस्ट बीएमसी के अवार्ड से भी नवाजा गया है, ठीक है दोस्तों। और बात करते हैं कि ये जो इंडिया बायोडाइवर्सिटी जो किस दिन दिया गया था, तो इंटरनेशनल बायोडाइवर्सिटी डे किस दिन मनाया गया था, ये आप लोगों को कमेंट में बताना है। हम लोग, हमने आपको वीडियो में ही बता दिए हैं। तो जो मोनाको ग्रैंड प्रिक्स है, अगला क्वेश्चन जो है, मोनाको ग्रैंड प्रिक्स 2021 को किस खिलाड़ी ने जीता है? मोनाको ग्रैंड प्रिक्स को मैक्स वर्स्टेपेन ने जीता है दोस्तों, मैक्स वर्स्टेपेन ने जीता है। बात करते हैं मैक्स वर्स्टेपेन की, तो दोस्तों ये बेल्जियम के खिलाड़ी हैं, बेल्जियम से, बेल्जियम के हैं दोस्तों, और ये खेलते हैं रेड बुल के तरफ से, रेड बुल के तरफ से खेलते हैं, और इन्होंने मोनाको ग्रैंड प्रिक्स 2021 का खिताब जीत लिया है दोस्तों। बात करते हैं ये जो सी सैनी जूनियर है दोस्तों, ये हैं स्पेन के खिलाड़ी, यहाँ पर ये आप देख रहे होंगे स्पेनिश, स्पेन के खिलाड़ी, और ये दूसरे नंबर पे रहे थे, ये दूसरे नंबर पे रहे थे, सेकेंड नंबर पे ये रहे थे। और ये खेलते हैं फेरारी की तरफ से, फेरारी, ठीक है, फेरारी के लिए खेलते हैं, ठीक है, फेरारी के लिए रेस करते हैं, एफ वन फार्मूला रेस जो होता है उसके लिए खेलते हैं दोस्तों। अगला है, अगला तीसरा नंबर पर जो है दोस्तों वो है एल नॉरिस, यानी कि लॉयड नॉरिस जो है ये है यहाँ पर एल नॉरिस, और ये हैं ब्रिटिश यानी कि इंग्लैंड के हैं, और ये तीसरे नंबर पर रहे हैं। और ये जो हैं मैकलेरेन की तरफ से खेलते हैं, मैकलेरेन की तरफ से खेलते हैं। और चौथे नंबर पर हैं एस पेरेज, एस पेरेज दोस्तों, और ये भी रेड बुल की तरफ से ही खेलते हैं, रेड बुल के तरफ से ही खेलते हैं। और ये चौथे नंबर पर रहे हैं मोनाको ग्रैंड प्रिक्स में दोस्तों, और ये एक मैक्सिको के खिलाड़ी हैं, मैक्सिकन है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ तक की बात हो गई। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है ट्रांसजेंडर को केंद्र सरकार द्वारा वित्तीय सहायता प्रदान करने की घोषणा की गई है, जो कि एक बहुत अच्छी मुहिम है दोस्तों। ट्रांसजेंडर्स को लोग जो है एक समाज में एक अलग दृष्टि से देखते हैं, जो कि बहुत ही गलत बात है। ट्रांसजेंडर को सरकार उसके साथ कोई भेदभाव ना हो, और जो ये कोरोना महामारी चल रहा है उसमें जो उनके साथ जो दुख तकलीफ हो रहा है उनको देखते हुए जो केंद्र सरकार ने कितने सहायता राशि की घोषणा की है, तो दोस्तों उसका सही जवाब है पंद्रह सौ रुपया। और इसके साथ ही राज्यों से ट्रांसजेंडर लोगों के लिए टीकाकरण के लिए अलग मोबाइल टीकाकरण केंद्र या बूथ की व्यवस्था करने की भी घोषणा के लिए भी कहा गया है। और हरियाणा, असम ने ये चीज़ कर भी दिया है दोस्तों, ट्रांसजेंडर के लिए अलग से टीकाकरण बूथ और या फिर मोबाइल टीकाकरण यानी कि घर घर जाकर जो टीकाकरण किया जाता है उसके लिए भी व्यवस्था करने के लिए कहा गया है केंद्र सरकार के द्वारा। ये बहुत ही अच्छी मुहिम है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है हमारा, अगला क्वेश्चन है, देखते हैं, अगला क्वेश्चन है राणा खरगोंकर खरकोंगोर, ठीक है दोस्तों, जिनका निधन हाल ही में हो गया, वो कौन थे? तो राणा खरकोंगोर जो थे दोस्तों ये एक गीतकार थे, जो कि कहाँ से थे? मेघालय से। कहाँ से? मेघालय से। बहुत ही फेमस गीतकार थे मेघालय के, और ये खासी जनजाति से बिलोंग करते थे, खासी जनजाति से, ठीक है दोस्तों। ये हो गया राणा खर खरकोंगोर, ठीक है, इनका निधन हो गया है हाल ही में। अगला क्वेश्चन है चंद्रमा पर पानी की खोज करने के लिए पहला मोबाइल रोबोट, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चंद्रमा पर पानी की खोज करने के लिए पहला मोबाइल रोबोट किसने भेजने की घोषणा की है? तो दोस्तों वो है नासा, जो अमेरिका की स्पेस एजेंसी है, जिसका कि फुल फॉर्म होता है national aeronautics and space administration, ठीक है दोस्तों। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है नासा का? वॉशिंगटन डीसी में, यूएस में, ठीक है दोस्तों। और इसके जो फाउंडर थे वो थे ड्वाइट डी आइजेनवर, ठीक है, आइजेनवर, ठीक है दोस्तों, इनके फाउंडर थे। और अभी जो हाल ही में इसके एडमिनिस्ट्रेशन बने हैं वो है बिल नेल्सन, बिल नेल्सन साहब, ठीक है दोस्तों। और ये जो रोस्कोस्मोस है ये है रसिया का स्पेस एजेंसी। ये भी पूछा जाता है एग्जाम में कि रसिया का रसिया रोस्कोस्मोस कहाँ की स्पेस एजेंसी है, तो आपको बताना है रशियन स्पेस एजेंसी है। जैक्सा जो है वो जापान का स्पेस एजेंसी है और यूरोप इसका ये है ईएसए यूरोपियन स्पेस एजेंसी। तो दोस्तों ये रही आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs. अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो कमेंट करेंगे दोस्तों और हमारे वीडियोज को लाइक करेंगे और शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे दोस्तों, और बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको नए वीडियोज के अपडेट मिलते रहे दोस्तों। आपके लिए डेली सात बजे हम लोग current affairs लेकर आते हैं और हमारे चैनल पर आप लोगों के लिए बहुत कुछ नया हो रहा है दोस्तों, तो इसीलिए सब्सक्राइब करके और बेल आइकन को दबाकर रख ले दोस्तों। और मिलते हैं हम लोग कल अगले क्लास में अच्छे अच्छे इंपॉर्टेंट current affairs के साथ। दोस्तों अगर इस वीडियो की पीडीएफ आपको चाहिए तो टेलीग्राम लिंक को जो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम लिंक डलवा दिया जाएगा, आप वहां से टेलीग्राम पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों तब तक के लिए आप स्वस्थ रहें, सेफ रहें दोस्तों।